हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं कच्चे नारियल से कैसे बर्फ़ी बनाई जाती है। अगर आप बात करते हो इसके स्वाद की, तो जो सूखे नारियल की हम बर्फ़ी बनाते हैं वो थोड़ी ज़्यादा टेस्टी होती है। ये थोड़ी सी मुझे कम टेस्टी लगती है, बट ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है अगर आपके पास कच्चा नारियल अवेलेबल है और आप उससे कुछ मीठा बनाना चाहते हो या चाहते हो कि झटपट से कोई रेसिपी बन जाए, तो ये बहुत ही परफेक्ट बर्फ़ी और स्वीट रेसिपी है आपके लिए। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि इस बर्फ़ी को बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिएगा। तो जब कच्चे नारियल की बर्फ़ी बना रहे हैं तो सबसे पहले हमें चाहिए एक कच्चा नारियल। अब आपको इस कच्चे नारियल के पीसेस करने हैं और पीसेस को साफ पानी से धो लेना है, जो कि थोड़ा सा मेहनत का काम है, इसे तोड़ने में काफ़ी टाइम लगता है। तो मेरा नारियल काफ़ी अच्छा पका हुआ था तो इतने बड़े-बड़े पीसेस निकले हैं। अगर आपके पास छोटे भी निकलते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हमें इन्हें ग्राइंड ही करना है। और अब ये जो ब्राउन वाला पार्ट है उसे आपको पील ऑफ करना है। अगर आप किसी पीलर से रिमूव करने की कोशिश करोगे तो अच्छे से नहीं निकलेगा, तो आप भी ट्राई करें कि किसी चक्कू की हेल्प से ही इसे पील ऑफ करें और इसका ये जो ब्राउन वाला हिस्सा है इसे इस तरीके से हटा दें। आप चाहो तो अगर आपको वाइट बर्फ़ी नहीं चाहिए तो आप इसे छिलके के साथ भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है हमें छिलके से। और छीलने के बाद अब आप, आपको इनके एकदम छोटे-छोटे पीसेस करने हैं, क्योंकि जो मिक्सर का जार होता है वो बड़े टुकड़ों को अच्छे से पीस नहीं पाता है, तो आपको इन्हें छोटे पीसेस में कट करना बहुत ज़रूरी है। और बहुत ही ईजिली कट हो जाते हैं, क्योंकि इसका जो हार्ड पार्ट होता है वो सिर्फ ब्राउन वाला होता है जिसे हमने रिमूव कर दिया था, इसीलिए ईजिली मिक्सर के जार में पीस भी जाते हैं और कट करने में भी बहुत आसानी होते हैं, क्योंकि बहुत सॉफ्ट पार्ट होता है। तो ये देखिए सबके पीसेस करके रेडी कर लिया है हमने। अब हम एक काम करते हैं कि मिक्सर का जार ले लेते हैं। ऐसा वाला जार लेना है जिसमें हम चटनी बनाते हैं, ये उस टाइप वाला जार लेना है। इसमें आपको ऐड कर देने हैं सारे पीसेस और इन्हें एकदम ढक कर पीस लेते हैं। आप इसमें पानी बिल्कुल भी ना डालें, ये बिना पानी के ही बहुत सॉफ्ट एकदम पिसकर तैयार हो जाते हैं। हाथ से मैश करके देखिए कि एकदम सॉफ्ट इसका दरदरा सा थोड़ा सा अच्छा सा फाइन सा पेस्ट इसका बन जाता है, जो कि एकदम परफेक्ट है हमारी बर्फ़ी बनाने के लिए। तो ये देखिए उस एक नारियल से ये बड़ा वाला एक कटोरी फुल भर गई है, मतलब ये वेट में अगर आप देखोगे तो 200 ग्राम होगा। और अब आपको शुगर लेनी है, जितना आपका नारियल है उससे हाफ चीनी आपको ले लेनी है। अगर आपको अंदाज़ा नहीं है तो, अगर आप कम खाना चाहते हो तो आप इससे भी कम ले सकते हो। और एक छोटा चाय का कप आपको लेना है milk का। दूध ये एकदम रूम टेम्परेचर पर है, मतलब फ्रिज वाला भी यूज़ कर सकते हो, कोई सा भी आप इसमें दूध ले सकते हो, ऐसा नहीं है कि गर्म दूध लें। और एक टेबल स्पून आपको लेनी है देसी घी की, हम इसमें घी का भी थोड़ा सा यूज़ करने वाले हैं। तो ये चार हमारे ingredients हो चुके हैं। अब हम चलते हैं पैन की तरफ। तो गैस पे आप पैन रखिए और उसमें ऐड कर दीजिए सबसे पहले एक टेबलस्पून घी और गैस को रखिए एकदम लो फ्लेम पे और उसमें ऐड कर दीजिए ये नारियल। और अब हमें इसे लो फ्लेम पर रोस्ट करना है जब तक कि इसकी थोड़ी सी नमी दूर ना हो जाए। अभी आप इसे प्रेस करते हो तो आपको हल्का सा ही गीला सा लगता है, ऐसा लगता है इसमें दूध सा है कुछ, तो इसीलिए हमें इसे थोड़ा सा रोस्ट करना है। और तो हल्का सा रोस्ट होने के बाद अब आप इसमें मिला दीजिए जो एक कप हमने स्टार्टिंग में दूध मैंने आपको बताया था वो आपको इस स्टेज पर मिला देना है। पहले थोड़ी सी इसकी नमी दूर करें और उसके बाद में आप इसमें दूध मिला दें। और अब आपको इसे कम्प्लीटली रोस्ट करता रह, करते रहना है और सेकते रहना है इसे लो फ्लेम पर जब तक कि इसकी सारी नमी दूर ना हो जाए। और इससे में से लाइट लाइट सी महक सी भी आपको आनी लगेगी। तो बस इसे लो फ्लेम पर चलाते रहें। अगर आपके पास दूध नहीं है और आप चाहते हो दूध का, दूध के अलावा इसमें और कुछ मिलाना, तो आप इसमें दो से तीन बड़ी चम्मच अगर आपके पास मलाई है तो इस स्टेज में आप इसमें मलाई भी मिला सकते हो। अगर आपके पास खोआ है तो शुगर मिलाने के बाद लास्ट में आप खोआ मिला सकते हो। अगर आपके पास कंडेंस milk है तो आप इसे अच्छे से रोस्ट कर लीजिए और उसके बाद आप इसे इसमें कंडेंस milk भी मिला सकते हो। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन है, ज़रूरी नहीं है कि आप इसी तरीके से बनाएँ। इन बर्फियों को बनाने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। और ख़ास बात ये है कि इस मिक्सचर से आप पेड़े या लड्डू कुछ भी बना सकते हो। तो ये देखिए कि हल्का सा रोस्ट हो चुका है, अच्छे से सूख चुका है। अब हम इसमें मिला देते हैं शुगर। तो शुगर कोशिश करें कि आधी आप इसमें ज़रूर मिलाएं, क्योंकि शुगर मिलाने से इसकी बैंडिंग काफ़ी अच्छी हो जाती है और स्वीट थोड़ी भले ही ज़्यादा हो बट अच्छी लगती है बर्फ़ी। अगर आप चाहते हो और भी कम मीठा तो आप कम भी मिला सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब चीनी मिलाने के बाद इसे फिर से लो फ्लेम पर पकाते रहना है जब तक इस चीनी का सारा पानी सूख ना जाए और ये जमने वाली कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। ये देखिए आपको ऐसे ये बैंड होता हुआ नज़र आएगा, एकदम चिपक चिपका चिपकने वाला सा लगने लगेगा। तब आपको फ्लेम एकदम ऑफ कर देनी है और कोई भी आप स्टील की थाली ले लीजिए, स्टील का टिफ़िन ले लीजिए या कोई भी प्लास्टिक का बर्तन या कुछ भी आप ले लीजिए, आपको जो सही लगे उसमें थोड़ा सा घी लगा लीजिए, केक टिन भी ले सकते हैं आप। घी लगाने के बाद उसमें ये मिक्सचर डाल दीजिए और इसे स्पून की हेल्प से अच्छे से सेट कर दीजिए। सेट करने के बाद आप इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए और फ्रिज में रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप बाहर इसे रखोगे तो बाहर भी इसके पीसेस हो जाएंगे, लेकिन उतने अच्छी तरीके से पीसेस नहीं होंगे। अगर आप परफेक्ट पीसेस चाहते हो तो आपको फ्रिज में रखना होगा। मैंने इसे बाहर ही ऐसे ही दो घंटे के लिए छोड़ दिया था, फ्रिज में नहीं रखा था। तो अब ये देखिए कि मैं आपको इसके पीसेस करके बताती हूँ। उतने क्लियर पीसेस नहीं होंगे, लेकिन अगर अगर आप इसे फ्रिज में रखोगे तो इसके बहुत अच्छे पीसेस हो जाएंगे। ये बिना फ्रिज के भी खैर निकल जाती है काफ़ी अच्छे से। और ये देखिए कि एकदम परफेक्ट है। अगर आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद है कोई तो आप इसमें डेकोरेशन के लिए या इसमें ऊपर से कुछ भी ड्राई फ्रूट्स, पिस्ता, काजू, बादाम लगा सकते हो। और अब हम इसके पीसेस कर लेते हैं। जेंटली, बहुत ही सॉफ्टली आप इसके पीसेस करें। काफ़ी सॉफ्ट बर्फ़ी होती है क्योंकि ये।
और ये हमारी स्वीट एंड सॉफ्ट बर्फ़ी बनकर तैयार है। आप भी इसे घर पर एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। I hope कि आपको ये पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।